अगर हम ध्यान से सोचें हमारे ड्रीम्स को पूरा करने के रास्ते में क्या प्राबलम आती है Mostly problem यह आती है कि हम motivated नहीं रहते कभी-कभी हम motivated feel करते हैं लेकिन mostly हम कि कहते हैं कि मैं demotivate हो गया वो motivation कहां चली गई उसका हमें पता नहीं लगता तो ध्यान से अगर सोचा जाए तो मोटिवेशन कहा गई, उस मोटिवेशन को क्या हुआ दोस्तों बात ये है कि जितनी देर कुछ पॉजिटिव सोच, पॉजिटिव विचार हमारे दिमाग में रहते हैं हम खुद को मोटिवेटेड, सेल्फ डिरिवन महसूस करते हैं और हमें लगता है कि हम सब कुछ कर लेंगे and we are very excited about the same लेकिन जैसे ही वही पुराने नेगेटिव विचार जो कुछ परिशान हमें करते हैं वो दुबारा हमारे दिमाग में परहावी होने लगते हैं हम लोग हमारी वो मोटिवेशन कहीं गायत सी हो जाती है और फिर हम दुबारा उनी परिशानियों में चले जाते हैं और हमारी जो वो स्पिरिट है जो एंथुजियाजम हमें थोड़ी दिर पहले फील हो रहा था वो खतम हो जाता है अब बात ये आती है कि किस तरह से हम ये एंशियूर करें कि नेगेटिव विचार हमारे मन में ना आए जो चीजें हमें हर वकत लगातार परिशान करती रहती हैं वो बार बार दिमार में ना आए और जो पॉजिटिव सोच जिसने हमें थोड़ी देर के लिए मोटिवेट किया था वो पॉजिटिव सोच हमेशा हमारे दिमाग में रहे तो इसका एक ही तरीका है वी नीड तो फीड पॉजिटिव थाट्स इन आर माइंड एंड वी हैव तो डू इट एवरी मॉमेंट हमें ये एंशियूर करना है कि हम उन लोगों से उन सरकंस्टेंस से उन जगा से दूर रहें जो हमारे दिमाग में नेगटे विचार फीड करते हैं जनकी वज़ा से हम दी मोटिवेट फील करते हैं दूसरी तरफ अब हमारे आसपास हालात किसी के आसपास भी आप देखिए हालात ऐसे नहीं होते जो हर वक्त अच्छे हो तो हर वक्त मोटिवेशन वाली बातें कौन करेगा तो इसका जवाब ये है बुक्स आर यूर बेस्ट फ्रेंड्स जितना हो सक्ये किताबें पढ़िये जब परिशान हो किताबें पढ़िये जब टाइम मिले किताब है पढ़िए सेल्फ हेल्फ बुक्स पढ़िए उनोगों का साथ करिए जो सिकसेस्फुल हैं जिन्होंने लाइफ में कुछ अचीड़ किया है जो आपका भला चाते हैं जो आपको मोटिवेट करते हैं आपको दी मोटिवेट नहीं करते हैं ऐसा करने से आप ये एंशूर कर पाएंगे कि हर वक्त आप अपने माइंड में पॉजिटिव थौट्स फीड कर रहे हैं जब आप ड्राइव कर रहे हैं या आप जिम में हैं उस वक्त भी आप अपने मुबाइल पे पॉजिटिव मोटिवेशनल वीडियो सुन सकते हैं ताकि वो टाइम भी आप पॉजिटिव मोटिवेशन के लिए यूज कर पाएं इस तरह से आइस्ता आइस्ता क्या होगा कि वो जो नेगटिव विचार आपको परिशान करते थे जो आपको डी मोटिवेट करते थे वो आपके दिमाग से निकल जाएंगे और उनकी जगा पॉजिटिव अच्छे विचार ले लेंगे इस तरह से आप आलमोस्ट हर वक्त पॉजिटिव रहेंगे मोटिवेटिट रहेंगे आपको किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आप वो आपके मोटिवेट करें और ये एक जो चेंज आपकी लाइफ में आएगी दिस सिंगल चेंज विल चेंज एवरिफिंग इन यूर लाइफ और आप जो भी ड्रीम्स आपके हैं वो आप सारे ड्रीम्स फुल्फिल कर पाएंगे और आप देखेंगे कि हर वक्त आप उसी डिरेक्शन में मूव करते रहेंगे तो आई फील दिस वीडियो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करिए और ये वीडियो अपने फैमली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए ताकि ये उनको भी फाइदा पूंचा सके थैंक यू सो मच फॉर बिइंग विद मी तिल दे एंड अफ दे वीडियो हैव ए वन्डरफुल डे टेक केर बाबाय